बूके मर जाओगे सब, बूके मर जाओगे, सब का ताइमा आएगा, कोई नी बचेगा, सब बूके मर जाओगे आज जो लोग अमेठी को सत्ता का केंद्र मानते थे लेकिन सेवा नहीं देते थे वो जब गाजे बाजे की तरह आए, तो अमेठी के नागरिक उनके स्वागत के लिए अनुपस्थित रहे उन्हें प्रताबगड सुल्तानपूर से लोग धोकर लाने पड़े तुम्हारा हिंदुस्तान है ही नहीं, तुम्हारा काम भारत मता की जै, तुम्हारा काम जै श्री राम, उनका काम पैसे गिनने का, उनका काम प्राइवेट वाइजास में उनने का, उनका काम मज़े लेने का, आपका काम इज़र उदर देखने का, उदर देखो भहिया पाक प्रियां का चोपा नाच रही है करते जाओ जितना करना इकरो बदेलो भूके मर जाओंगे सब भूके मर जाओगे सब का ताइमा आएगा को इन भचेगा सब भूके मर जाओगे हमें की आया हूँ इतने प्यार से आपने मेरा स्वाधत किया पुराना रिष्टा है हमारा प्यार का रिष्टा है मोकत का रिष्टा है इसके लिए आप सब को दिल से धन्यवाद नमस्कार यहिए आज अमेठी की सांसत के नाते मैं अभिभूत हूँ कि मात्र दो वर्षों में अमेठी में आठ हजार लगपती वीदी बनी है यह आंकड़ा जीवन में क्या बदलाव आया है अमेठी के निवासियों के उसका प्रतिबिम्ब है शायद इसी कारण बर्ष आज जो लोग अमेठी को सत्ता का केंद्र मानते थे लेकिन सेवा नहीं देते थे वो जब गाजे बाजे की तरह आये तो अमेठी के नागरिक उनके स्वागत के लिए अनुपस्थित रहे उन्हें प्रताबगड सुल्तानपूर से लोग ढोकर लाने पड़े रहना था दिन भर कुछ लम्हे बिताकर यहां से गुजर गए इतनी तो क्या बेरुखिया मेठी से महौल ऐसा कि राइबरेली की सीट भी परिवार ने छोड़ दी तो सुनी सडके चीक चीक कर कह रही थी कि अब गानी खांदान से उनका कोई सरुकार नहीं कर दो